प्रिय विद्यार्थियों, Education Planet चैनल नोहर पर आपका स्वागत है। कक्षा सात भूगोल विषय में चैप्टर नंबर पाँच जल, इस चैप्टर के हम प्रश्नोत्तर इस वीडियो में करेंगे। तो प्रारंभ करते हैं प्रश्न नंबर एक से। पहला प्रश्न है, वर्षण क्या है? उत्तर होगा, सूर्य के ताप के कारण जल वाष्पित हो जाता है और ठंडा होने पर जल वाष्प संघनित होकर बादलों का रूप ले लेती है। यहाँ से यह वर्षा हिम अथवा सहिम वृष्टि के रूप में धरती या समुद्र पर नीचे गिरती है। इसको हम वर्षण कहते हैं। प्रश्न नंबर दो है, जल चक्र क्या है? उत्तर है, जिस प्रक्रम में जल लगातार अपने स्वरूप को बदलता रहता है और महासागरों, वायुमंडल एवं धरती के बीच में चक्कर लगाता रहता है, इसको जल चक्र कहते हैं। अगला इसका प्रश्न है, लहरों की ऊंचाई प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो लहरों को प्रभावित करने वाले कारक हैं वायु की गति, भूकंप व ज्वालामुखी उद्गार और जल के नीचे भूस्खलन। अगला प्रश्न है, महासागरीय जल की गति को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो महासागरीय जल की गति को प्रभावित करने वाले कारक निम्नलिखित हैं। पहला वायु की गति, दूसरा तापमान, तीसरा महासागरीय जल में लवणता की मात्रा और चौथा सूर्य व चंद्रमा की गुरुत्वाकर्षण शक्ति और पांचवा पृथ्वी की घूर्णन गति। अगला प्रश्न है, ज्वार भाटा क्या है तथा ये कैसे उत्पन्न होते हैं? उत्तर है, दिन में दो बार नियम से महासागरीय जल का उठना एवं गिरना ज्वार भाटा कहलाता है। उठना ज्वार कहलाएगा, नीचे गिरना भाटा कहलाएगा। जब सर्वाधिक ऊंचाई तक उठकर जल तट के बड़े हिस्से को डुबो देता है उसे ज्वार कहते हैं। और जब जल अपने निम्न तक, निम्नतम स्तर तक आ जाता है और तट से पीछे चला जाता है, इसे हम भाटा कहते हैं। सूर्य और चंद्रमा की गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण से ज्वार भाटा उत्पन्न होते हैं। अगला प्रश्न है, महासागरीय धाराएं क्या है? उत्तर है, महासागरीय धाराएं निश्चित दिशा में महासागरीय सतह पर नियमित रूप से बहने वाली धाराएं होती है और महासागरीय धाराएं गर्म या ठंडी हो सकती है।
अगला प्रश्न है, कारण बताइए समुद्री जल नमकीन होता है, क्या कारण है समुद्री जल के नमकीन होने का? उत्तर है, समुद्री जल नमकीन होने के कारण निम्नलिखित है। पहला, महासागरों में अधिकांश नमक सोडियम क्लोराइड या खाने में उपयोग किए जाने वाला नमक होता है। दूसरा, समुद्र के जल में लवणता की मात्रा अधिक होती है। तीसरा, समुद्र में जल का नियमित रूप से भारी मात्रा में वाष्पीकरण होता है, किंतु लवणीय पदार्थों का वाष्पीकरण न हो सकने के कारण ये समुद्र में नियमित रूप से बने रहते हैं, इसलिए समुद्री जल में लवणता निरंतर बढ़ती रहती है। अगला है, जल की गुणवत्ता का ह्रास हो रहा है। उत्तर, जल की गुणवत्ता के ह्रास होने के कारण निम्नलिखित है। पहला, मनुष्य की क्रियाकलाप से काफी मात्रा में जल प्रदूषित हो रहा है। दूसरा, उद्योगों से निकलने वाले रसायन युक्त जल के विभिन्न जलाशयों में मिलने से जल की गुणवत्ता का ह्रास हो रहा है। और तीसरा है, घरों से निकलने वाले प्रदूषित जल के विभिन्न जलाशयों में मिलने से भी जल की गुणवत्ता का ह्रास हो रहा है। प्रश्न नंबर तीन, सही उत्तर को चिन्हित कीजिए। वह प्रक्रम जिसमें जल लगातार अपने स्वरूप को बदलता रहता है और महासागर, वायुमंडल और स्थल के बीच में चक्कर लगाता रहता है, उसे क्या कहते हैं? जल चक्कर, ज्वार भाटा या महासागरीय धाराएं, तो उसको हम जल चक्कर कहते हैं। अगला प्रश्न है, सामान्यतः गर्म महासागरीय धाराएं उत्पन्न होती है ध्रुवों के निकट, भूमध्य रेखा के निकट या दोनों में कोई नहीं, तो सही उत्तर है भूमध्य रेखा के निकट। अगला प्रश्न है, दिन में दो बार नियम से महासागरीय जल का उठना और गिरना कहलाता है। तरंगे, महासागरीय धाराएं या ज्वार भाटा, तो ज्वार भाटा कहलाता है। निम्नलिखित स्तंभों को मिलाकर सही जोड़े बनाइए। कैस्पियन सागर, ज्वार भाटा, सुनामी, महासागरीय धाराएं, और इधर ये जल में आवधिक चढ़ाव उतार, विशालतम झील, भूकंप, जल चक्र। तो इसका जो सही उत्तर है वो निम्न प्रकार से है। कैस्पियन सागर ये है विशालतम झील है। ज्वार भाटा जल में आवधिक चढ़ाव व उतार को कहते हैं। सुनामी तीव्र भूकंपी तरंगे हैं। महासागरीय धाराएं निश्चित मार्ग में प्रवाहित होने वाली जल की धाराएं होती है।
तो इस प्रकार से हमारा पाठ पाँच जल, इसके पाठ्यपुस्तक के प्रश्नोत्तर हमने पूर्ण किए हैं। और भी इसमें बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है ये जल का, बहुत सारे प्रश्न इसमें और भी बनते हैं। आप स्वयं प्रयास कीजिए, जितने प्रश्न आप बना सकते हैं उतने प्रश्न आप बनाइए। आपसे फिर मिलेंगे अगले पार्ट के एक नई वीडियो के साथ में। तब तक बहुत बहुत धन्यवाद आपका।